पहले फोन देखा फिर पीछे मुड़कर थोड़ी सतरकता बढ़ाई और उसके बाद जट से मुबाईल फोन अपनी शॉल में चिपा लिया सबसे पहले महिला ने मुबाईल फोन को उठाया थोड़ा इधर उदर घुमाया सीधा किसी को शक नहो इस दिये पूरे एक मिनट बिना हरकत किये बैठ गई फिर तीन चार बार पीछे मुड़कर संचालक की गदविधियों पर नज़र डाली जब सब ठीक नज़र आया तो बिना किसी देरी के महिला ने अपनी शॉल में फोन दुपका दिये जौनकारी देते हुए अम्वाला सिटी के आशा गाडन निवासी बलवान सिंग ने बताया कि उनकी सिरोही मुबाइल वर्ड नाम से मुबाइल शॉप है बदवार की शाम को गुरू नानक पुरा काकरू की एक महिला अपने बेटे के साथ उनके दुकान पर आई और हर ग्राहक की दरह उन्होंने तरह तरह के मुबाइल फोन उन्हें दिखाए चॉला की सिमहिला ने अपनी शॉल में दो आई फोन और एक पावर बैंक डाल लिया जब फोन की काउंटिंग की गई तो उन्हें उस पर शक हुआ जिसके बाद चेकिंग के दोरान पूरा मामला खुलकर सामने आया है दुकानदार ने ये भी बताया कि पकड़े जाने पर महिला पैर पकड़ कर माफ़े भी मांगने लगी लेकिन उन्होंने आरोपी महिला के खिलाफ मामला दर्च करवाया है अम्बाला से अमन कपूर पंजाब के स्ट्टी टीवी हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद